Hello everyone, welcome to all. TargetOn के इस परिवार में एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। आप सभी को अ वेरी गुड आफ्टरनून। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दो बजे बीपीएससी के लिए हमारी जो है क्लासेस चल रही हैं और उसी दो बजे फिर मैं आपके सामने आज लेकर आया हूं क्या, भूगोल स्पेशल। और बच्चों मैं आपको बताऊं, यह सभी वर्ग के लिए है, जितने लोग हैं सभी लोग फटाफट सेशन को लाइक करके और वीडियो को शेयर करते रहेंगे। आज की वीडियो ना बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है BPSC TRE 4.0 के लिए। आज भूगोल की जो है एक प्रश्नोत्तरी होगी, उसके बाद बहुत ही जल्द मैं ज्योग्राफी के लिए मैराथन लेने वाला हूं, ठीक है। तो भूगोल स्पेशल और ये जो है आप जानते हैं हमारा सारथी बैच आया है। सीरीज को शुरू करने से पहले मैं आपको बताऊं कि यहां पर मैं क्या है कि ये हमारा TargetOn का जो है बिहार स्पेशल टेलीग्राम है। ये आज जो मैं पढ़ाऊंगा इसका जो है पीडीएफ आपको नोट्स जो भी पढ़ाता हूं सबके सब यही मिलते हैं, ठीक है। गुड आफ्टरनून बेटा, लव you, good afternoon. चलिए राधे राधे, आइए आगे चलते हैं। और ये हमारे संस्थान का क्या है कि नंबर है, आप हमसे जुड़ने के लिए किसी भी तरह से इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं और इस वाले नंबर पर आप व्हाट्सएप मैसेज भी कर सकते हैं, ठीक है ना। इस पे आप व्हाट्सएप मैसेज भी कर सकते हैं, राइट। चलिए आगे चलते हैं और आगे हम देखेंगे बच्चों, ये हमारा पहला प्रश्न है आज का। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस दमदार सीरीज को और धुआंधार प्रश्नों के श्रृंखला को। तो चलिए जुड़ जाइए सभी लोग और यहाँ पर प्रतिदिन की तरह उत्तर। हाँ बेटा देखिए, मैंने कल आपको बताया था, कल नदियां समाप्त हो गई थी, ठीक है ना। हमारी जो बिहार की नदियां थी वो समाप्त हो गई थी। झील स्टार्ट किया था मैंने और कल कांवर ताल झील, कांवर झील बेगूसराय में जो है, जो कि विश्व और सॉरी एशिया और भारत की सबसे बड़ी गोखुर झील है, कल हम लोगों ने उसको पढ़ लिया था, ठीक है। तो और जो बिहार स्पेशल है वो हम लोग आगे उसको कंटिन्यू करेंगे, जो मैं थ्योरी पढ़ा रहा हूं। लेकिन उसी संदर्भ में आज मैं एक आपके लिए स्पेशल क्लास लेकर आया हूं, क्या, भूगोल स्पेशल का। और ये पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, क्या कह रहा है? कह रहा है बच्चों, निम्नलिखित में से किस भारतीय पर्वत श्रृंखला के दो ढलानों पर दो असमान प्रकार के वनस्पतियां पाई जाती हैं? आपको बताना है बच्चों, क्या हो जाएगा? क्या अरावली हो जाएगी, विंध्य हो जाएगी, पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट या उपरोक्त में से कोई नहीं, या एक से अधिक? चलिए फटाफट आंसर करेंगे आप सभी लोग और बताएंगे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। चलो भाई फटाफट आंसर करें और बताएं इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। इस हाँ बिल्कुल से यह क्लास प्रतिदिन दो बजे होती है, ठीक है ना, रोज दो बजे होती है बच्चों, राइट। चलिए वेरी गुड, सभी ने आंसर किया है।
चलिए अब देखिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, तो इसका सही जवाब क्या ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अरावली। अरावली आप जानते हैं बच्चों, इसके बारे में दो तीन चीजें और लिख लीजिए। यह आप जानते हैं कि सबसे प्राचीन, क्या सबसे, सबसे प्राचीन, सबसे प्राचीन जो है अरावली पर्वत श्रृंखला है, ठीक है ना, पर्वत श्रृंखला है। अच्छा, यहाँ पर कहा कि दो प्रकार के वनस्पतियाँ पाई जाती है पर्वतीय ढलानों पर अलग, कैसे, आइए देखते हैं। देखो बच्चों, जब आप इंडिया का मैप देखेंगे ना, और मैं आपको यहाँ से कुछ ऐसे समझाऊँगा, ठीक है, तो आप देखेंगे कि यहाँ से ये वाला जो एरिया है ना, यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर आपको मिलेगा क्या, ये वाला एरिया, ये वाला आपको मिलेगा अरावली पर्वत क्षेत्र है, ठीक है ना। ये वाला एरिया क्या है, ये वाला अरावली पर्वत क्षेत्र है, ठीक है ना। अब आप देखेंगे कि इसके, इसमें जो है उदयपुर की तरफ अलग पाई जाती है और आपका जो है उसके दूसरी तरफ। इसका क्या मतलब, मतलब कि इसके पर्वत के दूसरी तरफ जो वनस्पतियाँ पाई जाएगी वो कैसे पाई जाएगी, वो शुष्क पाई जाएगी। कैसी, शुष्क या मरुस्थली पाई जाएगी, ठीक है ना। और इसके एक तरफ क्या पाई जाएगी, इसके एक तरफ पाई जाती है कैसे, तो घनी वनस्पतियाँ पाई जाती है, ठीक है ना। जहाँ पर बारिश अधिक होती है वहाँ पर कैसे, तो घनी वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। और इस पूरे के पूरे श्रृंखला को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, यस, इस पूरे के पूरे श्रृंखला को हम लोग क्या कहते हैं, <coughs> इस पूरे की पूरे श्रृंखला को हम लोग क्या, इसे अरावली कहते हैं। क्या कहते हैं, अरावली कहते हैं। और याद रखना जो अरावली है, मैं यहाँ पर फिर से आपको नोटिफाई कर दूँ, ठीक है, इसे क्या है कि अरावली विश्व की क्या, अरावली विश्व की सबसे, विश्व की सबसे जो है प्राचीन पर्वत है। क्या, प्राचीन पर्वतों में से एक रहा है। अब प्राचीन पर्वत है इसलिए आपको जानना है इसे क्या कहते हैं, तो इसे हम लोग रेजिडुअल माउंटेन क्या, अवशिष्ट पर्वत भी कहते हैं, ठीक है ना, अवशिष्ट पर्वत भी कहते हैं। ये गुजरात के पालनपुर से लेकर और दिल्ली तक फैला हुआ है। कहाँ से, तो यहाँ से आप जानते हैं, अगर मैं थोड़ा सा इसको डिफाइन और करूँ, ठीक है, यहाँ पर क्या है गुजरात, तो गुजरात का पालनपुर है, सबसे ज्यादा बीच में राजस्थान आता है और दिल्ली, दिल्ली तक इसका विस्तार है। और दिल्ली में इसे क्या कहते हैं, तो आप सभी जानते हैं दिल्ली में ही इसे रायसीन पहाड़ी कहते हैं, ठीक है। इस रायसीन पहाड़ी पर क्या, इस रायसीन पहाड़ी, ये जो रायसीन पहाड़ी है बच्चों, ठीक है, ये जो रायसीन पहाड़ी है कुछ इस तरह से बनावट है। इसी रायसीन पहाड़ी पर क्या, इसी रायसीन पहाड़ी पर क्या राष्ट्रपति हाउस माने कि राष्ट्रपति भवन बना। यहीं पर क्या बना हुआ है, तो राष्ट्रपति भवन। राष्ट्रपति भवन किस पे बना हुआ है, तो रायसीन पहाड़ी पर। और रायसीन पहाड़ी किसका हिस्सा है, तो इसी अरावली का हिस्सा है, ठीक है। और इसकी सबसे ऊँची चोटी आप देखेंगे तो यहाँ पर आओगे, इसकी सबसे ऊँची चोटी कौन सी है? तो इसकी सबसे ऊँची चोटी क्या गुरु शिखर है, ठीक है ना। क्या है बच्चों? तो गुरु शिखर है, कितनी है? तो 1722 मीटर। बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब बताया है, गुरु शिखर है, ठीक है। तो चलिए इसके आगे चलते हम लोग। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्या कह रहा है? इलायची की पहाड़ियाँ किस राज्य में है बताओ? केरल में, तमिलनाडु में, कर्नाटक में, गोवा में, उपरोक्त में से कोई नहीं। फटाफट आंसर करना और बताना है आप सभी को सही जवाब। बच्चों फिर से वही मैपिंग से मैं आपको समझा रहा हूं, बड़े ध्यान से देखिएगा। और क्लास अगर मजा आ जाए आज आपको, अगर आज की क्लास में मजा आ जाए तो कमेंट करके जरूर बताना और लिखते रहना S S T by Ram sir फटाफट तरीके से। देखिए ये भारत है और भारत में आप देखेंगे बच्चों यहाँ पर कुछ इस तरह से पश्चिम में आएँगे तो यहाँ पर पश्चिमी घाट, क्या यहाँ पर पश्चिमी घाट की पहाड़ियां पाई जाती हैं। और यहाँ पर आप देखोगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पूर्वी घाट की पहाड़ियां पाई जाएंगी। क्या पाई जाएँगी? तो पूर्वी घाट की पहाड़ियां पाई जाएँगी। और यहाँ अगर आप आओगे ना, बीच में अगर आओगे यहाँ पर, तो यह क्या पाई जाएगी, इसे हम लोग क्या कहते हैं, ये नीलगिरी पहाड़ी है, जहाँ पर पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट की श्रेणियाँ मिलती है। आप देखोगे ये क्या है, तो इसे आप लोग पश्चिमी घाट कह सकते हो और कहते भी हैं इवन। और ये क्या हो जाएगा, यह बच्चों पूर्वी घाट हो जाएगा। क्या ये पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट हो जाएगा। और याद रखना जहाँ पर दोनों मिलती है, एक प्रश्न भी पूछता है कि पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट एक दूसरे से कहाँ पर मिलती हैं, तो जहाँ पर मिलती हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो ये है क्या, नीलगिरी की पहाड़ी। क्या है यह? नीलगिरी पहाड़ी है, ब्लू माउंटेन है, ठीक है ना। अच्छा, नीलगिरी के जैसे ही आप नीचे आओगे ना तो इस वाले एरिया में यहाँ पर, यहाँ पर एक और पहाड़ी पाई जाती है बच्चों, यहाँ पर एक और पहाड़ी पाई जाती है और इसे हम लोग क्या कहते हैं, तो इसे कहते हैं हम लोग क्या, कार्डमम की पहाड़ी। कार्डमम बोले तो इसे कहते हैं क्या, इलायची की पहाड़ी, ठीक है ना। और ये किस राज्य में आपको देखने को मिलती है, तो यह केरल राज्य में आपको देखने को मिलती है इलायची या फिर कार्डमम की पहाड़ी, ठीक है। अच्छा, अगर मैं नीलगिरी की बात करूँ तो इससे भी प्रश्न बनता है कितने राज्यों में यह फैली हुई है, तो याद रखना यह तीन राज्यों में फैली हुई है। याद रखते हैं क्या इसका क्या मतलब है, के के टी, के के टी का मतलब क्या है, केरल, कर्नाटक और क्या हो जाएगा, तमिलनाडु। केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु में कौन फैला हुआ है भाई, तो यहाँ पर नीलगिरी फैला हुआ है। बात चली है केरल की, तो केरल में बहुत सारे लोग जो है आप जानते हैं, यहाँ पर आप जानते हैं क्या भैया, यहाँ पर, यहाँ पर आप जानते हैं सर्वाधिक क्या, किसका सर्वाधिक यहाँ पर क्या, इलायची, ठीक है ना, इलायची का उत्पादन होता है यहाँ, काली मिर्च का उत्पादन होता है यहाँ, ठीक है ना, क्या काली मिर्च का उत्पादन होता है, रबर का उत्पादन होता है, ठीक है ना। इसी केरल में आप जानते हैं क्या, ओणम उत्सव मनाया जाता है, सभी को पता होना चाहिए, ओणम उत्सव यहीं पर मनाया जाता है, ठीक है। अच्छा, आगे चलेंगे, इसी केरल में आप जानते हैं बच्चों क्या शांत घाटी का निर्माण होता है, ठीक है ना, क्या शांत घाटी, जिसे मूक घाटी डोलड्रम हम कह सकते हैं। अच्छा, यहीं पर आप जानते हैं क्या मोहिनी अट्टम जो कि शास्त्रीय नृत्य है, आपको बता दूँ मोहिनी अट्टम हो जाएगा। और उसके बाद आप जानते हैं कथकली हो जाएगा, कथकली हो जाएगा, ठीक है। यहीं पर आप जानते हैं क्या, इसी केरल में आप जानते हैं बच्चों, ठीक है ना, इसी केरल में आप जानते हैं, हाँ एक सेकंड, हाँ, तो इसी केरल में आप जानते हैं क्या सर्वाधिक क्या हो जाएगा, सर्वाधिक जो है शिक्षा, ठीक है ना, या साक्षरता, सर्वाधिक साक्षरता यहीं पर है, सर्वाधिक साक्षरता यहीं पर है। इसी केरल में आप जानते हैं क्या है, तो कोच्चि बंदरगाह है, क्या कोच्चि बंदरगाह है। और कोच्चि बंदरगाह से बीपीएससी ने प्रश्न पूछा था क्या, इसको हम लोग क्या कहते हैं, तो कोच्चि बंदरगाह को अरब सागर की रानी कहते हैं। क्या अरब सागर की, अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है, तो कोच्चि बंदरगाह को कहा जाता है। इतने सभी प्रश्न प्रमुख रूप से केरल से बनते हैं, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सा मेघालय के पठार का अंश नहीं है? क्या भुवन पहाड़ियां, गारो पहाड़ियां, खासी पहाड़ियां, जयंती पहाड़ियां, बताइएगा इनमें से क्या हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर तीसरे का आंसर करेंगे फटाफट। यस, चलिए वेरी गुड। आइए देखते हैं। तो अगर ये वाला प्रश्न आप देखेंगे तो इसका सही जवाब अंश नहीं है, मेघालय का पठार कहां पर पड़ता है। देखिए इसे हम लोग कई बारी अन्य नामों से जानते हैं ना, इसी का भाग क्या हो जाता है, तो इसी का भाग आपने पढ़ा होगा क्या, शिलोंग पठार कई बारी लिखकर आता है, ठीक है ना, शिलोंग पठार बच्चों कई बारी लिखकर आता है और कई बारी लिखकर क्या आता है यहाँ पर, तो यहाँ पर आता है क्या बताइएगा, कार्बी एंगलोंग का पठार, ठीक है। क्या आता है, तो कार्बी पर आता है कार्बी एंगलोंग का, कार्बी एंगलोंग का पठार, ठीक है, कार्बी एंगलोंग का पठार आता है। अच्छा, उसके बच्चों अगर आप, आप देखेंगे क्या पूर्वोत्तर में जाएंगे, ठीक है ना, अगर हम पूर्वोत्तर में जाएंगे कुछ इस, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर तीन पहाड़ियां हैं, ये है मेघालय, और मेघालय में एक पहाड़ी यहाँ पर है, ठीक है ना, एक पहाड़ी कुछ इस वाले एरिया में है और एक पहाड़ी यहाँ पर है, ठीक है ना। तो ये तीन पहाड़ियां हैं बच्चों, और ये तीन पहाड़ियां कैसी, तो कीपनुमा है, और इन तीनों पहाड़ियों का नाम अगर देखें तो इसका नाम क्या हो जाता है, इसका नाम याद रखना ये है क्या, गारो पहाड़ी, और ये है क्या, तो याद रखना खासी पहाड़ी, और ये है क्या, जयंतिया पहाड़ी, ठीक है ना, जयंतिया पहाड़ी। और ये कहाँ पर है, तो मेघालय के पठार में स्थित है। और ये कैसी पहाड़ियां हैं मैं आपको बताऊं, ये सभी कैसी पहाड़ियाँ हैं? तो ये तीनों पहाड़ियों के बारे में अगर मैं आपको बताऊँ कि ये तीनों पहाड़ियाँ कैसी हैं, तो ये तीनों पहाड़ियाँ याद रखना बच्चों, ये तीनों पहाड़ी कैसी हैं, तो यहाँ लिख देता हूँ, क्या ये पहाड़ियाँ कीप नुमा है, ठीक है ना, कीप नुमा आकृति की, इसलिए यहाँ पर, इसलिए इसी के मध्य में, इसलिए इसी के मध्य में याद रखना क्या, विश्व की सर्वाधिक, ठीक है ना, विश्व की सर्वाधिक, विश्व की सर्वाधिक वर्षा होती है, विश्व की सर्वाधिक वर्षा होती है। और वर्षा वाला स्थान जो है वो क्या है, तो आप सभी जानते हैं क्या, मौसिन राम है। क्या है? मौसिन राम है, जो कहाँ पड़ता है, जो इन्हीं पहाड़ियों के बीच में पड़ता है जब हवाएँ आती हैं। अच्छा, ये पहाड़ियाँ दिखती कैसी है, मैं थोड़ा सा आपको बता दूँ, तो ये नीचे से क्या, ये नीचे से तो ऐसे होती है और ऊपर जाकर कुछ ऐसे सी हो जाती है, ऊपर जाकर ये पहाड़ियाँ कुछ ऐसे हो जाती हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कीप नुमा कहते हैं, ठीक है ना। ऊपर से पहाड़ियाँ ऐसे चौड़ी हो जाती हैं, इस तरह से ऊपर से पहाड़ियाँ ऐसे चौड़ी हो जाती हैं, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, कीप नुमा पहाड़ी कहते हैं, क्योंकि इसके बीच में ही जाकर क्या है कि मानसूनी हवाएँ फंस जाती हैं और लगातार बच्चों यहाँ पर बारिश करती रहती है, राइट। चलिए उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा सभी लोग यहाँ पर तो सेशन को लाइक करते रहेंगे। वह दर्रा जो सर्वाधिक ऊंचाई में स्थित है, आपको बताना है जोजिला हो जाएगा ना, जो है रोहतांग हो जाएगा, नाथुला, खैबर या इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक, बताइएगा। फटाफट तरीके से आंसर करते रहेंगे बच्चों और बताएँगे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। यस, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अब देखेंगे यहाँ पर जितने भी दर्रे आए, अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो क्या ये जोजिला दर्रा कहाँ है बच्चों, तो यह जम्मू कश्मीर में पड़ता है। रोहतांग दर्रा कहाँ पर है, तो यह हिमाचल प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। और इसका सही जवाब नाथुला दर्रा हो जाएगा, जो कि कहाँ पर पड़ता है, जो कि बच्चों आप जानते हैं क्या, सिक्किम में पड़ता है। और खैबर दर्रा भी पूछा है परीक्षा में कई बार, तो यह पाकिस्तान में पड़ता है, ठीक है, पाकिस्तान में पड़ता है। अगर मैं बोलूं कि दर्रा, ठीक है ना, क्या अगर मैं बोलूं दर्रा क्या होता है, तो आपको जानकारी होनी चाहिए कि अगर कोई भी यहाँ पर बच्चों क्या दर्रा क्या होता है, तो याद रखना कोई भी पर्वतीय क्षेत्र है, ठीक है ना, कोई भी दो पर्वतों के बीच, दो पहाड़ियों के बीच, आप जानते हैं किसी भी दो पर्वतों के बीच, किसी भी दो पर्वतों के बीच नदी द्वारा जो बनाया गया रास्ता होता है, नदी द्वारा जो बनाया गया रास्ता होता है, ठीक है, ये नदी द्वारा जो बनाया गया रास्ता होता है, ठीक है ना, जहाँ से पानी आ भी रहा होता है, कई बारी नहीं भी आ रहा होता है, तो इस रास्ते को ही, ठीक है ना, इस रास्ते को ही हम क्या कहते हैं बच्चों, तो इसको ही हम लोग दर्रा कहते हैं। क्या कहते हैं? दर्रा कहते हैं। क्लियर? तो भारत में जो भी पर्वतीय क्षेत्र है वहाँ पर दर्रा जो है बनेगा। और ये क्या है भाई, ये नदी है, तो नदी द्वारा जो बनाया गया रास्ता होता है उसे ही हम दर्रा कहते हैं, या फिर इसे हम लोग पासेस कहते हैं, ठीक है ना, क्या पासेस कहते हैं। उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा, राइट। आइए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। दामोदर नदी कहाँ से निकलती है? तिब्बत से, छोटा नागपुर पठार से, नैनीताल से, सोमेश्वर की पहाड़ी, सोमेश्वर पहाड़ी के पश्चिमी घाट से, या इनमें से कोई नहीं? बताइएगा फटाफट इसका सही जवाब।
वेरी गुड। तो दामोदर नदी, आप जानते हैं इसको कई नामों से, एक उपनाम भी जानते हैं। दामोदर नदी, अगर मैं यहाँ पर लिख दूं तो बुरा मत मानना, ठीक है। देखो दामोदर नदी को क्या कहते हैं बच्चों, तो इसे हम लोग बंगाल का शोक कहते हैं। बुरा क्यों नहीं मानना, क्योंकि भाई कोशी नदी बिहार का शोक कहलाती है, तो केवल बिहार में शोक नहीं है, क्या है कि बंगाल में भी शोक है। और ये निकलती कहाँ से है बच्चों, कौन सी, तो ये निकलती कहाँ से है अपना, क्या, छोटा नागपुर पठार से निकलती है दामोदर नदी। और आप जानते हैं दामोदर नदी छोटा नागपुर पठार से इस तरह से निकलती है, ठीक है ना, ऐसे निकलती है और ये जाकर कहीं पर मिल जाती। क्यों, किससे मिलती है बच्चों, तो आप जानते हैं इधर से एक और नदी आती है, बड़ी सी नदी, ठीक है ना, इधर से एक नदी की धारा आती है और यहाँ पर ऐसे मिलकर इधर चली जाती है। याद रखना है प्रवाहित कहाँ होती है बच्चों, तो यह आती है कहाँ पर, तो यह आती है पश्चिम बंगाल में, कुछ दूर तक आती है, ठीक है ना, पश्चिम बंगाल में कुछ दूर तक आती है, फिर थोड़ी दूर या झारखंड, कहाँ पर, तो झारखंड में प्रवाहित होती है। और फिर आकर ये कौन सी नदी चली आई है, इधर से आप देखेंगे ये कौन सी नदी है भैया, तो ये हुगली नदी है। क्या, हुगली नदी है, ठीक है ना। और जब आता है तो यहीं पर स्थित है, क्या, यहीं पर स्थित है कोलकाता, ठीक है ना, यहीं पर स्थित है कोलकाता। और ये आकर किसमें, ये दामोदर नदी जो है, ये दामोदर नदी जो है वो किसमें मिल जाती है, तो हुगली नदी में मिल जाती है, जिसके बाद फिर बंगाल में क्या आता है, वहां पर बाढ़ आ जाती है, जिसे इस कारण इसे हम लोग क्या कहते हैं, इससे हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, तो इसे हम लोग कहते हैं, ठीक है, एक सेकंड देखेंगे, ये वाला जो एरिया है ना, माने कि पहले झार झारखंड आएगा, फिर क्या आएगा, सॉरी देखो सारे के सारे क्वेश्चन चला गया मेरा। हाँ, दामोदर नदी कहाँ से निकलती है, बिल्कुल से बेटा, तो यहां से हो जाएगा, ठीक है। और ये कहाँ, ये है छोटा नागपुर पठार, तो छोटा नागपुर पठार से निकलती है कौन सी नदी है, तो दामोदर नदी। कौन सी, दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहते हैं, छोटा नागपुर से निकलती है, ठीक है ना। और आप जानते हैं, और आप जानते हैं कि ये आगे बढ़ते हुए, ठीक है, ये ऐसे प्रवाहित होगी, थोड़ा सा देख लेंगे। और पहले झारखंड में रहती है, फिर यहाँ पर आती है कहाँ, पश्चिम बंगाल, और पश्चिम बंगाल के बाद आगे निकलती है और मिल जाती है किसमें, हुगली नदी में मिल जाती है। तो दामोदर नदी को हम लोग क्या कहते हैं, बंगाल का शोक कहते हैं, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, चलिए आगे देखते हैं। छठवां प्रश्न, दंडकारण्य में इंद्रावती सबरी किसकी सहायक नदी है, महानदी की, गोदावरी की, कृष्णा की, दामोदर की, या इनमें से कोई नहीं, बताइएगा फटाफट इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। चलो भाई, देखिएगा, अगर मैं यहाँ पर दो नदियाँ आया, एक आया है इंदिरा, ठीक है ना, तो इंद्रावती, तो याद रखना यह कहाँ से निकलती है, तो यहाँ निकलती है बच्चों कहाँ से, तो यह निकलती है उड़ीसा के, उड़ीसा के, उड़ीसा के काला हांडी से, ठीक है ना, जहाँ पर चावल की खेती बहुत होती है, काला हांडी से निकलती है। और ये कहाँ से, सबरी कहाँ से निकलती है, तो सबरी निकलती है कहाँ से बच्चों, तो यह निकलती है कहाँ, उड़ीसा के, उड़ीसा के, उड़ीसा, ठीक है ना, उड़ीसा के पूर्वी भाग से निकलती है। अच्छा, किसकी सहायक नदियाँ हैं, कौन सी, इंद्रावती और शबरी, तो यह किसकी सहायक नदी है, तो यह है गोदावरी की। किसकी सहायक नदी है, गोदावरी की। और गोदावरी के संदर्भ में लिखना क्या है कि यह, यह आप जानते हैं क्या, प्रायद्वीप, क्या प्रायद्वीप की, प्रायद्वीप की सबसे लंबी नदी है, सबसे, सबसे लंबी नदी है। तो सबसे लंबी नदी है कितना, तो चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। और इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसको कुछ नामों से जानते हैं। इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग बूढ़ी गंगा कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, बूढ़ी गंगा कहते हैं। इसे हम लोग वृद्ध गंगा कहते हैं, इसे हम लोग दक्षिण गंगा कहते हैं, ठीक है ना, क्या कहते हैं इसे, दक्षिण गंगा कहते हैं। किसको, ये अपनी जो गोदावरी नदी है, ठीक है। चलिए, अच्छा, अब देखेंगे इसकी कई सारी जो है सहायक नदियाँ हैं, इसकी कई सारी सहायक नदियाँ हैं। और कौन-कौन सी वो सहायक नदियाँ हैं आप देखेंगे तो लिख लो, क्या वेन गंगा आपने नाम सुना होगा बच्चों, ठीक, वेन गंगा आपने नाम सुना होगा, ठीक है, वेन गंगा, पेन गंगा, क्या प्राणहिता, फिर आपने सुना होगा क्या मंजरा नदी, मंजरा नदी, ठीक है, और प्रवरा नदी, प्रवरा नदी, फिर आपने सुना होगा इंद्रावती, क्या इंद्रावती नदी, और कौन सी नदी बच्चों, तो सबरी नदी, ठीक है ना, सबरी नदी। ये सभी नदियाँ जो है किसकी हो जाएँगी, तो गोदावरी की सहायक नदियाँ हो जाएँगी, ठीक है। गोदावरी जो कि आप जानते हैं महाराष्ट्र के त्र्यंबक चोटी से निकलती है और ये पाँच राज्यों में प्रवाहित होते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है। प्रायद्वीप भारत या दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है, इसे सबसे लंबी नदी है। और पूरे भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है, पूरे भारत की सबसे लंबी नदी गंगा है और दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी है, इसलिए इसे दक्षिण गंगा के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। चलिए <coughs> आगे चलते हैं, आगे देखेंगे निम्नलिखित राज्यों केंद्र शासित राज्यों में किसमें जुआरी नदी प्रवाहित होती है, दमन द्वीप में, गोवा में, पुदुचेरी में, या फिर आपको बताना अंडमान निकोबार में, या जो है उपयुक्त में से कोई नहीं। बताइए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। चलो भाई सभी ने आंसर करना है।
चलिए इसका सही जवाब बताएँगे तो क्या हो जाएगा बच्चों, राज्य केंद्र शासित राज्यों से एक यहाँ पर आया है क्या, जुआरी नदी। तो जुआरी नदी कहाँ प्रवाहित होती है, कहाँ से निकलती है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा गोवा। आप जानते हैं बच्चों गोवा, अगर मैं पॉलिटी में थोड़ा सा जाऊँ ना तो गोवा में आप जानते हैं ये गोवा पुर्तगालियों से 1961 में आजाद कराया गया था 1961 में, और उन्नीस सौ सत्तासी में इसे जो है क्या है कि भारत के पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था। अच्छा एक चीज और देखेंगे, अगर हम लोग यहाँ पर जुआरी नदी की बात करें तो यहाँ से निकलती है, तो यह जो है आ, गोवा के गोवा गोवा के पश्चिमी भाग, गोवा के पश्चिमी भाग में कहाँ से निकलती है, तो बेशर्म जगह है, हेमद बेशर्म से यह निकलती है। और आप जानते हैं अगर मैं इसकी बात करूँ, जुआरी नदी की अगर मैं बात करूँ तो याद रखना क्या यह गोवा राज्य की, गोवा की आ, गोवा की सबसे लंबी नदी है। क्या गोवा की सबसे लंबी नदी है? गोवा में दो नृत्य, लोक नृत्य बहुत फेमस है, आपने पढ़ा होगा क्या, दकनी, ठीक है ना, दकनी एक बड़ा ही फेमस, और दिनाली, ठीक है ना, बड़ा ही फेमस यहाँ पर नृत्य होता है। आइए आगे चलते हैं। जास्कर और श्योक किसकी सहायक नदियाँ, झेलम, चिनाब, रावी, सिंधु और इनमें से कोई नहीं। फटाफट आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर आठवां आपकी स्क्रीन पर है बच्चों, चलिए आंसर करेंगे और बताएँगे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। चल रहा है एक जो है शानदार सेशन, यस चलिए आंसर करना है। सभी लोग सेशन को लाइक करेंगे। यस बेटा, प्रतिदिन यह दो बजे क्लास चलती है हमारा, जो है बिल्कुल से पेड बैच भी आया है, सारथी बैच आया है बीपीएससी 4.0 के लिए, सारथी बैच आया हुआ है जहाँ पर आपको सभी कक्षाएँ जो है सुचारू रूप से मिल रही हैं, आप जाकर वहाँ पर एनरोल कर सकते हैं। अभी कल तक हमारा बहुत बड़ा ऑफर चल रहा था 80%, आ, आप जाकर देख लीजिए ऐप पर, हमारा TARGETON का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पर भी अगर दिख रहा होगा तो ऑफर का लाभ आज उठा सकते हैं आप। फिलहाल आपको बताना है कि इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। चलिए भाई, चलिए बहुत बढ़िया। देखिएगा अगर मैं यहाँ पर बात करूँ जास्कर और श्योक किसकी सहायक नदियाँ हैं, तो यह सहायक नदियाँ किसकी है बच्चों, तो यह है किसकी बताइएगा, तो यह है सिंधु नदी की। किसकी सहायक नदियाँ हैं? बिल्कुल से सिंधु नदी की सहायक नदियाँ हैं। अच्छा अगर मैं सिंधु की बात करूँ कहीं पर, क्या अगर मैं सिंधु नदी कहीं पर लिख दूँ तो सिंधु नदी का क्या जिक्र, क्या सिंधु नदी का जिक्र जो है ऋग्वेद में मिलता है तो बिल्कुल से मिलता है, ठीक है ना। तो लिखेंगे इसका जिक्र कहाँ पर है, तो इसका जिक्र आपको मिलेगा कहाँ, ऋग्वेद में, ठीक है ना। ऋग्वेद में भी क्या सप्त सैंधव आया है, वहां पर माने कि सात नदियों का जिक्र आया है, जिसमें से गंगा और यमुना का क्या है कि केवल एक एक बार जिक्र आया है। अच्छा, इसकी अगर मैं बात करूं यह निकलती कहाँ से है बच्चों, क्या इसका उद्गम कहाँ से होता है, इसका उद्गम कहाँ से होता है, तो आप लोगों ने एक हिमनद सुना होगा जिसका क्या नाम है, एक हिमनद है जिसका नाम क्या है, सानो, क्या सानो खब्याब हिमनद, नाम सुना होगा, सानो खब्याब हिमनद ग्लेशियर होता है। और ये कहाँ पर है, तो यह तिब्बत, ठीक है ना, यह तिब्बत में है। और तिब्बत में कहाँ है, तो एक झील है जहां से, ठीक है ना, जहां से सतलज नदी निकलती है, तो उस झील का नाम क्या है, मानसरोवर झील। तो मानसरोवर जो झील है तिब्बत में, मानसरोवर झील के निकट, मानसरोवर झील के निकट बच्चों एक ग्लेशियर है जिसका नाम है क्या, सानो खब्याब। और सानो खब्याब ग्लेशियर से ही निकलती है कौन सी, सिंधु नदी, राइट। अच्छा, अगर मैं बात करूं इसकी मुख्य सहायक नदियां की, ठीक है ना, याद रखना इसकी मुख्य सहायक नदियां, इसकी अगर हम लोग मुख्य सहायक नदियां की बात करें तो कौन कौन सा हो जाएगा, आप देखेंगे तो इसमें से कुछ दी हुई हैं, जैसे आप देखेंगे क्या, झेलम हो जाएगा बच्चों, ठीक है, और कौन, झेलम, चिनाब, रावी, ये पांच मुख्य सहायक नदियां हैं, ठीक है ना। व्यास, व्यास और क्या हो जाएगा, सतलज, सतलज हो जाएगा। और वहीं पर अगर मैं अन्य सहायक नदियों की बात करूं, ठीक है ना, अन्य सहायक नदियों की बात करूं तो उसमें क्या आ जाएगा, उसमें आएगा क्या, श्वेक आएगा, उसमें जो है जास्कर आएगा, उसमें जो है, जो है क्या, गिलगित आएगा, ठीक है ना, उसमें और क्या आएगा, कुर्रम आएगी, उसमें एक और नदी है क्या, काबुल, स्वात, ये सभी नदियां इसकी अन्य सहायक नदियां आ जाएंगी। सिंधु से याद रखना बच्चों, एक और प्रश्न पूछता है क्या, अ, सिंधु समझौता आपने पढ़ा होगा, क्या सिंधु जल समझौता, तो सिंधु जल समझौता किसके किसके बीच और कब होता है, ये भी परीक्षा में प्रश्न पूछता है आप लोगों के। तो याद रखना बच्चों, यह 1960 पाकिस्तान के प्रधानमंत्री अयूब खान थे, तो किसके किसके बीच हुआ था बच्चों, तो यहाँ पाकिस्तान के बीच में हुआ था और किसके बीच में, भारत के बीच हुआ था, जिसमें कहा जाता है कि ऊपर की जो तीन नदियां हैं, माने सिंधु, झेलम और चिनाब की तीन नदियों में 80% जल की दावेदारी पाकिस्तान की और 20% भारत की है। और जो नीचे की तीन नदियां हैं, माने रावी, चिना, रावी, व्यास और सतलज, इसमें 80% जल की दावेदारी भारत की है और 20% क्या जो है पाकिस्तान की है। 80-20 के रेशियो में यह समझौता 1960 में भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ था, जिसे हम लोग क्या सिंधु, सिंधु जल समझौता कहते हैं। आइए चलते हैं, अगला प्रश्न आप देखेंगे क्या पेंगोंग डैश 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 झील में है, कहाँ, जम्मू और कश्मीर राज्य में है, जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में, लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में है, हिमाचल राज्य में है, उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 9 का सभी लोग आंसर करेंगे और बताएंगे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। चलिए, वेरी गुड, तो यह कहाँ पर है बच्चों? पैंगोंग झील को लेकर कई बार विवाद रहता है किसके किसके बीच, भारत और चीन के बीच, या कहाँ पर पड़ता है? तो यह लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में पड़ता है। पैंगोंग झील की अगर हम लोग बात करें तो याद रखना यह कैसी झील है, तो पैंगोंग झील, यह झील कैसी है? तो यह झील है क्या? यह झील स्थलबद्ध है। कैसी झील है? स्थलबद्ध है। और याद रखना जो भी स्थलबद्ध झील होगी अर्थात स्थल में है, तो यह किस प्रकार की होगी? यह खारे पानी की झील है। कैसी? खारे पानी की झील है पैंगोंग झील। और इस झील में माने कि जो पैंगोंग है, ठीक है ना, जो पैंगोंग झील है बच्चों, इस झील में क्या है कि प्रवासी पक्षी जो साइबेरिया से आते हैं, ठीक है ना, प्रवासी पक्षी यहाँ पर आते हैं, उनका जो है आश्रय भी बनता है, आवास भी बनता है, ठीक है, सर्दी की दुनिया में। आगे चलते हैं कि गंगा सागर है, गंगा नदी पर एक जलाशय तीर्थ स्थल है और गंगा नदी का एक अपतटीय सागर है, उत्तर प्रदेश में परमाणु शक्ति केंद्र है। आपको बताना है कि गंगा सागर क्या है। चलिए आंसर करेंगे, वेरी गुड, चलिए बहुत बढ़िया। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बच्चों, यह एक क्या है कि तीर्थ स्थल है। गंगा सागर एक तीर्थ स्थल है, कहां पर है? तो यह जो है पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल के एक जिला है जिसका नाम है क्या, 24 परगना, ठीक है ना, 24 परगना जिला। और यह तट पर है, तटीय क्षेत्र में है। और याद रखना कि यहाँ पर, यहाँ पर मकर संक्रांति को, मकर संक्रांति जिसे अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नाम से खिचड़ी कहते हैं, खिचड़ी कहते हैं, पोंगल कहते हैं, ठीक है ना। आ, तो आप जानते हैं कि आ, मकर संक्रांति को गंगा सागर में जो है विश्व प्रसिद्ध मेला, बहुत भीड़ होती है, तो विश्व प्रसिद्ध मेला लगता है गंगा सागर में, ठीक है। आइए आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखेंगे ग्यारहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से उत्तर से दक्षिण नदियों का कौन सा क्रम सही है? गंगा, नर्मदा, महानदी, गोदावरी, गंगा जो है महानदी, गोदावरी, नर्मदा, गंगा, गोदावरी, महानदी। और आप जानते हैं गोदावरी महानदी, तो सबसे पहले कौन आएगा आपको बताना है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। यस, देखिए बच्चों, अगर यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग मैप के द्वारा समझे, ठीक है ना, अगर हम लोग थोड़ा मैप के द्वारा, मैप से अगर हम लोग यहाँ पर समझेंगे तो हम लोग नदियों को कैप्चर कर पाएंगे अच्छे से, ठीक है ना। और भूगोल पढ़ने का मतलब कि आपको जो है क्या आना चाहिए, आपको थोड़ा सा मैपिंग तो आना ही चाहिए, राइट। चलिए अब देखेंगे यहाँ पर कौन-कौन सी नदियां आती हैं और किस तरह से आपको ये जानना है, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे बच्चों, यहाँ से एक नदी निकलती है उत्तराखंड से। कहाँ से? उत्तराखंड से एक नदी निकलती है और ऐसे प्रवाहित होते हुए कहाँ चली जाती है? पश्चिम बंगाल में चली जाती है, ठीक है ना। फिर आप जानते हैं कि मैं यहाँ पे थोड़ा सा बना देता हूँ, ये आप जानते हैं कि ये विंध्याचल है और यहाँ पर आओगे आप तो सतपुड़ा, ये एक पहाड़ी क्षेत्र हो जाता है विंध्याचल और सतपुड़ा, ठीक है ना, विंध्याचल और सतपुड़ा।
अच्छा, ये तो हो गई। अच्छा, यहाँ पर छोटा नागपुर पठार है और छोटा नागपुर पठार से एक नदी निकलती है और ऐसे प्रवाहित होते हुए इधर जाती है, इसका नाम क्या है? महानदी, ठीक है। अच्छा, नर्मदा नदी आप देखेंगे तो नर्मदा नदी अमरकंटक से निकलती है और इस तरह से आकर खंभात की खाड़ी में गिर जाती है और उसके बाद आती है गोदावरी। तो गोदावरी आप जानते हैं महाराष्ट्र के क्या है कि त्र्यंबक से निकलती है और ऐसे प्रवाहित तो होते हुए ये इधर की तरफ चली जाती है। नामकरण में लिखूँगा तो नामकरण क्या हो जाएगा बच्चों, आप देखेंगे यहाँ क्या हो जाएगी, तो यह हो जाएगी क्या, गंगा नदी सबसे पहले से आएगी, फिर कौन सी आएगी, यहाँ पर आपने देखा, फिर दूसरे नंबर पर महानदी आ जाएगी और तीसरे पर आप देखेंगे तो नर्मदा आ जाएगी और चौथे पर क्या आ जाएगी, गोदावरी आ जाएगी। तो आप देख लीजिएगा उत्तर से दक्षिण, तो सबसे पहले गंगा, फिर महानदी, फिर नर्मदा, फिर गोदावरी आएगी। तो आप देखेंगे बच्चों सबसे पहले क्या आएगी, गंगा, फिर महानदी, फिर नर्मदा, फिर गोदावरी। तो आप जाएँगे इसके साथ option number B for best के साथ जाएँगे, ठीक है ना। चलिए आगे चलते अगला प्रश्न है क्या, सबसे विस्तृत क्षेत्र वाला अपवाह तंत्र कौन सा है? सिंधु नदी तंत्र, ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र, गोदावरी नदी तंत्र, या इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक? बताइएगा इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। यस, चलिए बहुत बढ़िया। देखिए बच्चों सबसे विस्तृत आंसर करना है सभी लोग, और आज का जो सेशन है ना आपको लगेगा कि यस ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं और इसी तरह से पढ़ा और पढ़ाया दोनों जाता है। तो इंटरेस्ट के साथ पढ़ेंगे आप और मजा आ रहा है तो जरूर बताएँगे कमेंट करके कि सर जो है बेहतरीन क्लास लग रही है, और अगर मजा आ रहा है तो आप सभी लोग फटाफट सेशन को लाइक करते रहेंगे, ठीक है। आइए देखते हैं तो भारत में सबसे विस्तृत क्षेत्र कौन सा नदी अपवाह तंत्र है? तो भैया क्या है कि यह गंगा नदी, तो लगभग आप जानते हैं आठ दशमलव सात चार क्या लाख वर्ग किलोमीटर, लाख वर्ग किलोमीटर फैला हुआ है। और यह आप जानते हैं क्या पाँच राज्यों में इसका विस्तार देखने को मिलता है। वो पाँच राज्य कौन कौन से हैं बच्चों? तो वह पाँच राज्य आप जानते हैं क्या, उत्तराखंड हो जाएगा, उत्तर प्रदेश हो जाएगा, और क्या हो जाएगा, बिहार, बिहार हो जाएगा, झारखंड में प्रवाहित होती है, ठीक है ना। और कहाँ, तो पश्चिम बंगाल आप जाएँगे तो पश्चिम बंगाल में यह मिल जाएगा आपको, ठीक है ना। तो इन राज्यों में ये गंगा नदी तंत्र जो है सबसे विशाल जो है क्या है कि अपवाह तंत्र माना जाता है, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट। निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगा की सहायक नदी नहीं है? कोसी है, सोन है, वेनगंगा, रामगंगा या इनमें से कोई नहीं? आंसर करेंगे फटाफट तरीके से और बताएँगे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। देखिए गंगा नदी की बात चल रही बच्चों, तो यहाँ पर ना, यहाँ पर एक हिमनद है, एक ग्लेशियर है, ठीक है ना। यहाँ पर एक ग्लेशियर है और इस ग्लेशियर से एक नदी निकलती है, इस ग्लेशियर से एक नदी निकलती है और जैसे जैसे ये आगे चलती चलती है, जैसे जैसे आगे चलती है, अच्छा एक ग्लेशियर याद रखना बच्चों यहाँ पर भी है, आपने पढ़ा भी होगा, यहाँ पर भी एक ग्लेशियर है। और यहाँ से एक और नदी आती है, ठीक है ना, इधर से आती है और ये इसमें मिल जाती है, इसी कलर की आती है, ठीक है ना। और उसके बाद आप जानते हैं ये कुछ इस तरह से, इसमें जल ज्यादा हो जाएगा और ये नदी कुछ इस तरह से ऐसे प्रवाहित होते हुए, ऐसे प्रवाहित होते हुए इधर चली जाती है, ठीक है ना। याद रखना बच्चों इस नदी का नाम क्या है, तो इसका नाम आपको पता चल गया होगा क्या है, तो यह है क्या, भागीरथी। कौन सी नदी है, इसको हम लोग भागीरथी कहते हैं, जो कि कहाँ से निकलती है, तो यह एक ग्लेशियर है जिसका नाम है गंगोत्री। और इसी तरह एक और हिमनद है जिसका नाम है क्या, संतो। तो यहाँ से जो निकलती है उसको हम लोग कहते हैं क्या, अलकनंदा, ठीक है ना। तो और अलकनंदा जहाँ पर मिलती है इस स्थान को क्या कहा जाता है, इस स्थान को कहा जाता है, बड़ा ही पवित्र स्थान है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, तो इसे देवप्रयाग कहते हैं। क्या कहते हैं, देवप्रयाग कहते हैं। उसके बाद ये नदी जानी जाती है क्या, गंगा के नाम से। इसमें बहुत सारी नदियाँ मिलेगी बच्चों, आकर बहुत सारी नदियाँ मिलेगी। एक सबसे पहले इधर नदी आती है, ठीक है ना। चलिए, तो इन नदियों के अगर मैं नामकरण की बात करूँ तो इस, इसमें से कौन-कौन सी नदियाँ, तो इस ये हो जाएगी क्या, रामगंगा जो सबसे पहले मिलती है, ठीक है ना, सबसे पहले मिलती है गंगा में रामगंगा। फिर यहाँ पर और कौन सी नदी आ जाएगी, फिर आएगी भैया गोमती, और फिर यहाँ से आएगी क्या, घाघरा, और फिर यहाँ पर आएगी क्या बोलो, गंडक, ठीक है ना, और फिर आएगी यहाँ पर क्या, महानंदा। गंडक के बाद क्या आएगी बच्चों, यस, गंडक के बाद क्या आएगी, कोसी बिहार का शोक, और उसके बाद आएगी क्या बोलो, महानंदा, ठीक है ना। जस्ट वेट एक सेकंड, ये कहाँ से आ गया, एक सेकंड, जस्ट वेट बच्चों, जस्ट वेट, हाँ आ गया। चलिए, तो अब इधर सबसे पहले आप देखेंगे, थोड़ा सा मैं और इधर कर लेता हूँ। हाँ, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगी महानंदा नदी हो जाएगी। तो गंगा में ये हो गई। अच्छा, फिर आप देखेंगे कि दक्षिण से कुछ नदियाँ आती हैं, यहाँ पर एक ग्लेशियर है जिसका नाम है यमुनोत्री, और यहाँ से एक नदी आएगी प्रयागराज में मिलेगी, ठीक है ना, कौन सी, जो है यमुना का, और यहाँ से एक आएगी इसी में मिलेगी प्रयागराज से सोन में मिलेगी, सॉरी टोन से मिलेगी, और यहाँ भागलपुर के पास मिलती है, क्या बताइएगा, सोन नदी, ठीक है। तो ये कौन सी हो जाएगी, ये हो जाएगी यमुना नदी हो जाएगी। इसका नाम क्या है, तमसा नदी कहते हैं। और ये कौन सी नदी हो जाएगी? ये हो जाएगी सोन नदी। तो गंगा की ये सहायक नदियाँ हैं, कह रहा है इसका कौन सी नहीं हो जाएगी, तो ऑप्शन नंबर सी या गोदावरी की सहायक नदियाँ। अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था गोदावरी की सहायक नदियाँ कौन कौन सी थी, वेनगंगा, पेनगंगा, ठीक है ना, प्राणहिता, मंजरा, प्रवरा, इंद्रावती, सबरी, ये सभी किसकी? गोदावरी की है। और जो है आप देखें कि रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी, महानंदा, सोन, टोंस और आपका यमुना, ये सभी किसकी? गंगा की सहायक नदी है। अब बीपीएससी में कैसे प्रश्न पूछा है? बीपीएससी में पूछता है क्या कि पश्चिम से पूरब की तरफ अगर जाओगे तो गंगा की सहायक नदियों का क्रम क्या होगा? तो याद रखना बीपीएससी टीआरई थ्री में ये प्रश्न पूछा था जो रद्द हुआ था कि आप पश्चिम से पूरब की जो है पूरब से पश्चिम की तरफ जाओगे तब क्या हो जाएगा क्रम। तो बच्चों ये क्रम आपको याद रखना है, ठीक है। आइए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है क्या, भारत में शक्तिशाली एल नीनो का कारण क्या है? भारत में शक्तिशाली एल नीनो का कारण क्या है? सामान्य वर्षा, अतिवर्षा, सूखे का, या उपयुक्त में से कोई नहीं, या एक बताइएगा इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। चलो भाई फटाफट आंसर करें। यस, वेरी गुड। तो भारत में आप जानते हैं बच्चों ये अल नीनो जो है ना, अल नीनो एक प्रकार की क्या है, गर्म है या गर्म हवा है जो गर्मी लेकर आती है और भारत में क्या बनती है, सूखे का कारण बनती है। क्योंकि याद रखना ये भारतीय मानसून, ठीक है ना, जो हमारा भारतीय मानसून है, तो भारतीय मानसून को, भारतीय मानसून को क्या करती है या पीछे धकेल देती है, ठीक है ना, पीछे धकेलती है। भारतीय मानसून को यहाँ पीछे धकेलती है, इसलिए इसे हम कहते हैं कि यह भारत में सूखे का कारण बनती है, ठीक है। चलिए आइए आगे चलते हैं। वेरी गुड, सभी लोग आंसर करेंगे, सेशन को लाइक करें जो लोगों ने नहीं किया है। और बिल्कुल से बेटा मैं आपको बताऊँ कि यह हमारी जो क्लास है प्रतिदिन दो बजे चलती है, ठीक है ना। यह हमारी क्लास प्रतिदिन दो बजे चलती है, ठीक है ना। टू पी एम पर जो बच्चे पूछ रहे हैं आपको बता दूँ टू पी एम पर रोज चलती है, जहाँ पर मैं आपको क्या करवाता हूँ, ठीक है ना, जहाँ पर मैं आपको थ्योरी करवाता हूँ, उसके साथ साथ आपको एमसीक्यू भी करवाता हूँ। अभी इससे पहले लगभग मैं लगभग नौ क्लास में लगातार थ्योरी पढ़ाया हूँ, ठीक है ना। और इसके बाद आज मैं क्वेश्चन लेकर आया हूँ किसका, भूगोल का। भूगोल का ये स्पेशल जो है प्रश्नोत्तरी सीरीज थी, इसके बाद मैं फिर जो भूगोल को यूट्यूब पर थ्योरी भी पढ़ाऊँगा। और अभी आपका बिहार स्पेशल चल रहा है, अभी आपका बिहार स्पेशल चल रहा था थ्योरी, जिसमें मैंने आपको बिहार की, जिसमें मैंने आपको क्या है कि बिहार की स्थिति बताया, विस्तार बताया, ठीक है, बिहार की भौगोलिक स्थिति बताई और नदियाँ बताई, और वहाँ पर जो है मैंने झील शुरू किया, बहुत बिहार का पर्वतीय क्षेत्र, पठारी क्षेत्र, मैदानी क्षेत्र, ये सब हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। चलिए आइए आगे चलते हैं, नेक्स्ट।
भारतीय मानसून का प्रारंभ होता है बंगाल की खाड़ी में एक अवदाब बनने से लगभग, आपको बताना है पाँच जून को, पंद्रह जुलाई को, तीस मई को, या फिर आपको बताना है कि तीस जून को। यस, चलिए आंसर करेंगे सभी लोग, फटाफट सेशन को लाइक करते रहेंगे और आंसर करते रहेंगे। बहुत बढ़िया बेटा। चलिए, तो आप जानते हैं जो भारतीय मानसून प्रभावित होता है वो कब आता है, वो पहुँचता है सबसे पहले केरल में, और पाँच जून को जब ये केरल में पहुँचता है तो हम मान लेते हैं कि भारत का मानसून आ गया है। ठीक है, कई बार लेट हो जाता है, इसी को आधार मानकर हम ये तय करते हैं लेट हो रहा है। रेगुर मिट्टी सबसे ज्यादा महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, झारखंड और उपयुक्त में से कोई नहीं कहां पर पाई जाती है। यस, फटाफट सभी लोग बताएँगे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। वेरी गुड, आइए, तो ये सबसे ज्यादा कहाँ पाई जाती है? आपको पता है कि सबसे ज्यादा महाराष्ट्र में पाई जाती है। रेगुर मिट्टी सबसे ज्यादा महाराष्ट्र में पाई जाती है। अगर वैसे देता तो याद रखना ये सबसे ज्यादा कहाँ पाई जाती है, तो यह पाई जाती है बच्चों कहाँ, तो दक्कन के पठार में पाई जाती है। ठीक है ना, कहाँ? दक्कन के पठार में सबसे ज्यादा पाई जाती है। याद रखना कि जो रेगुर है, जो रेगुर की प्रक्रिया है, तो रेगुर प्रक्रिया क्या है, रेगुर प्रक्रिया इसका नाम कैसे पड़ा रेगुर, तो रेगुर प्रक्रिया दरअसल होता क्या है बच्चों, रखना होता क्या है कि जो मैग्मा, जो लावा इस तरह से जम जाता है, जो लावा इस तरह से जमा होता है, तो लावा ठीक है, तो यही धीरे धीरे क्या होता है, यही लावा, इसी लावा से क्या है कि टूट टूट कर उसका क्षरण होता रहता है, यही लावा टूट टूट कर उसका क्षरण होता रहता है और वह क्या है कि एक मिट्टी बना लेती है, और वह एक मिट्टी बना लेती है परत। तो जो क्षरण लावा के छोटे छोटे हिस्से में जो टूटने की प्रक्रिया है उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, उसे ही हम लोग क्या, उसे ही हम रेगुर कहते हैं। यही क्या है, रेगुर। तो रेगुर प्रक्रिया से बनी है कौन सी मिट्टी, कौन सी, तो काली मिट्टी, कौन सी, काली मृदा, इसलिए इसे हम लोग रेगुर मृदा भी कहते हैं। और याद रखना बच्चों की जो काली मृदा है इसका रंग काला होने का जो कारण है, ठीक है ना, इसका जो कारण है काला होने का, तो याद रखना क्यों होती है, तो यह होती है क्या, टिटेनिफेरस, आप लोगों ने सुना होगा एक पिगमेंट होता है टिटेनिफेरस, और क्या है कि मैग्नेटाइट। तो टिटेनिफेरस मैग्नेटाइट के कारण इसका रंग काला होता है। इसे कई नामों से जानते हैं, ठीक है ना, इसके कई नामों से जानते हैं, जैसे आप लोगों ने नाम तो सुना होगा क्या, काली कपासी मृदा इसे कहते हैं, काली कपासी मृदा कहते हैं। इसे अंतरराष्ट्रीय स्तर पर क्या चेरनोजम कहते हैं, परीक्षा में आया भी था। इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग ट्रॉपिकल ब्लैक अर्थ कहते हैं। क्या, ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल ब्लैक अर्थ कहते हैं इसको, ठीक है ना। अच्छा, याद रखना यह सबसे महीन मिट्टी है। कौन सी, काली मृदा सबसे जो है महीन मृदा में मानी जाती है। अच्छा, एक चीज और याद रखना क्या है कि यह सर्वाधिक सर्वाधिक नमी, सर्वाधिक नमी, सर्वाधिक नमी अवशोषित करने वाली, सर्वाधिक नमी अवशोषित करने वाली मृदा है। तो सर्वाधिक नमी अवशोषित करने वाली मृदा कौन है? तो ये रेगुर या काली मिट्टी है। और एक पॉइंट इसके बारे में और लिखना, इसे हम लोग क्या कहते हैं? तो इसे हम लोग स्वतः, इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे हम लोग स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहते हैं। क्या स्वतः जुताई वाली मृदा कौन सी है भाई? तो ये काली मिट्टी है, कपासी मृदा है। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा कि इसको रेगुर क्यों बोलते हैं और इसको अन्य जो है किस नाम से जानते हैं, चर्नोजम भी इसको कहते हैं, अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जो लावा से बनती है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा बच्चों, क्या गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है? क्या भावर है, बांगर है, खादर है या फिर खोंडोलाइट है या इनमें से कोई नहीं? यस, सभी ने आंसर करना है तरीके से बच्चों, और सेशन को लाइक करना है। बहुत बढ़िया, चलिए वेरी गुड। तो आज है हमारा क्या 17 अगस्त, बिल्कुल से। तो आप सभी लोग <coughs> 17 अगस्त की 2 बजे के इस श्रृंखला में जुड़े हुए हैं और आप सभी का स्वागत करते हैं। सभी लोग सेशन को लाइक करें। और फिर से मैंने कहा कि हमारा सारथी बैच आया हुआ है जहां पर कक्षाएं चल रही है। और मैं आपको बताऊं कि हमारा ये जो प्लान है दो बजे, दो बजे जो चलता है, इसमें मैं आपको क्या पढ़ाता हूँ, बिहार स्पेशल पढ़ाता हूँ, जीके जीएस पढ़ाता हूँ और एसएसटी पढ़ाता हूँ। ठीक है ना। एक बहुत ही यथाशीघ्र, यथाशीघ्र आपके सामने एक पर्यावरण की मैराथन आएगी। एक क्लास में पर्यावरण के वो सभी महत्वपूर्ण टॉपिक को मैं पढ़ा दूंगा, समझा दूंगा और उसमें मैं आपको थ्योरी कराऊंगा। दो आएगा पर्यावरण के, एक थ्योरी क्लासेस आएगी, देखना मत भूलना, यूट्यूब पर आएगी बच्चों। और उसके बाद उस पूरे के प्रश्नोत्तरी श्रृंखला आएगी। तो आप सभी लोग इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लोगों के पास पहुंचाएं कि दो बजे बीपीएससी स्पेशल बिहार के लिए एक बेहतरीन श्रृंखला आपके लिए चलती है दो बजे। गंगा के जो है मैदान की पुरानी जो कछारी मिट्टी होती है उसे आप लोग क्या कहते हैं? कछारी मिट्टी कुछ और नहीं है बल्कि दोमट मिट्टी ही है, बल्कि जलोढ़ मिट्टी ही है। जहां पर बाढ़ कभी-कभी आता है वहां की मिट्टी परतदार पुरानी हो जाती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जो है बांगर कहते हैं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? बांगर हो जाएगा। ठीक है ना, बांगर हो जाएगा। और याद रखना, कछारी मिट्टी की जब जब बात होती है बच्चों तो ये कुछ और नहीं बल्कि जलोढ़ मिट्टी को हम लोग कछारी मिट्टी कहते हैं। ठीक है ना, जलोढ़ मिट्टी को कछारी मिट्टी कहते हैं और इसे हम लोग दोमट भी कहते हैं अगर, तो बुराई नहीं है। ठीक है ना, याद रखना, ऐसी मिट्टी, ऐसी मिट्टी, इसका संधि विच्छेद करोगे तो पूरा का पूरा दिमाग में छप जाएगा। ठीक है ना, ऐसी मिट्टी जिसने जल को ओढ़ लिया हो, जो जल से ढकी हुई हो, ऐसी मिट्टी जो जल को ओढ़ लिया हो, किसके जल के? तो नदी के जल को ओढ़ लिया हो, उसे हम लोग जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। अर्थात तो नदी के जल द्वारा, क्या नदी के जल द्वारा लाए गए, लाए गए अवसादों के, लाए गए अवसादों के, लाए गए अवसादों के, निक्षेपण अवसादों के निक्षेपण के कारण, निक्षेपण के कारण इस मिट्टी का क्या होता है, निर्माण होता है। और याद रखना बच्चों, यह भारत के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर है, ठीक है ना। तो यह याद रखना, सर्वाधिक, भारत के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर यह मिट्टी है। और याद रखना, यह सबसे उपजाऊ भी है, ठीक है ना, सबसे उपजाऊ मृदा भी है, तो सबसे उपजाऊ भी है। उसके अलावा आप ये भी याद रखना बच्चों, क्या सबसे उपजाऊ, लेकिन याद रखना कि सर्वाधिक क्या, सर्वाधिक नमी अगर किसमें होती है, ठीक है ना, तो सर्वाधिक नमी रहती है किसमें, तो इसी के जलोढ़ मिट्टी में रहती है, राइट। आइए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा कि निम्नलिखित में से किसकी मात्रा अम्ल वर्षा से सबसे अधिक होती है? क्या एच सी एल की माने हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल या एच टू सी ओ थ्री। अम्ल वर्षा अगर आप देखेंगे बच्चों, अम्ल वर्षा, तो याद रखना क्या है कि जब भी कहीं पर बारिश होती है और जब भी वर्षा होती है और वर्षा के साथ कोई अम्ल गिरता है, वर्षा के साथ कोई अम्ल गिरता है तो उसे हम लोग अम्ल वर्षा कहते हैं। और इस, इस अम्ल में मेनली दो देखे जाते हैं, सबसे बड़ा जो योगदान रहता है वो कहता है किसका, एच टू एस ओ फोर का, और इसके साथ साथ फिर क्या रहता है, एच एन ओ थ्री का रहता है, ठीक है। लेकिन इस तरह का अगर प्रश्न आएगा तो उसमें आप हमेशा क्या लगाएंगे, सल्फ्यूरिक अम्ल लगाएंगे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और इसी अम्ल वर्षा के कारण आप जानते हैं, इसी अम्ल वर्षा के कारण आज <clears throat> ताजमहल, जो ताजमहल है ना, इसका रंग जो है, ताजमहल का जो रंग है वो कैसे हो रहा है, वह पीला पड़ रहा है, क्योंकि ताजमहल आप जानते हैं सफेद संगमरमर से बनी हुई है और अम्ल वर्षा के कारण उसका रंग पीला, तो वहां पर अम्ल क्या आया कैसे बेटा? तो याद रखना जब भी, याद रखना कैसे होता है, तो याद रखना जब भी कहीं एच टू एस ओ फोर रहेगा, एच टू एस ओ फोर रहेगा, और अगर ये किसके साथ क्रिया करता है, ये नमी के साथ क्रिया कर लेता है, और जब नमी के साथ ये क्रिया करेगा तो ये क्या बनाएगा, यह बना लेगा, क्या बताइएगा, यह बना लेगा, एक सेकंड, एक सेकंड गलत हो गया, देखो जहां पर भी कहीं, जहां पर भी कहीं ये गैस रहेगी क्या, सल्फर डाइऑक्साइड SO2, और अगर ये नमी के साथ क्रिया करती है तो नमी के साथ क्रिया करने के बाद यही क्या बनाता है, यही बनाता है क्या, एच टू एस ओ फोर। तो हम कह सकते हैं कि अम्ल वर्षा के लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार अगर अम्ल पूछेगा तो एच टू एस ओ फोर सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। लेकिन अगर आपसे ये पूछेगा कि अम्ल वर्षा के लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार गैस कौन सी है, तो गैस क्या हो जाएगा, H two, C, S O two हो जाएगा, सल्फर डाइऑक्साइड। और आप जानते हैं ताजमहल के बगल में, ये ताजमहल आगरा में है और इसके बगल में क्या है कि मथुरा है।
और मथुरा में, मथुरा के आसपास या उसके रास्तों में जब आप मथुरा जाते हैं आगरा से, तो रास्ते में और मथुरा में बहुत ज्यादा यहाँ पर क्या तेल शोधनशाला है, जिसे हम लोग तेल रिफाइनरी कहते हैं। और जहाँ पर भी तेल शोधनशाला रहेगा, उस तेल शोधनशाला से कौन सी गैस निकलती है, तो SO2 निकलती है, जो कि दूसरी सर्वाधिक प्रदूषक गैस है। इससे सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा वायु प्रदूषण होता है सीओ से, कार्बन मोनोऑक्साइड से, और दूसरी सर्वाधिक वायु प्रदूषक गैस कौन सी है, तो SO2। ठीक है बच्चों, तो उम्मीद करता हूं कि आज के इस क्लास को आप लोगों ने बहुत एंजॉय किया होगा। अभी और प्रश्न है तो मेरे साथ जुड़े रहें, बने रहें और जरूर बताएं कि आज की यह क्लास आप सभी को कैसी लगी। और याद रखना कि जो मेरी क्लास आती है, ठीक है ना, जो मेरी आ, क्लास आती है, इसको नाम दे दीजिए क्या, टू पी एम स्पेशल, ठीक है ना, इसको नाम दे दीजिए टू पी एम स्पेशल class, जहां पर मैं आपको क्या, ये पूरी की पूरी क्लास समर्पित है किसके लिए, तो बीपीएससी के लिए। और इसमें आपको क्या मिलेगा, इस क्लास में मैं आपको क्या पढ़ाऊंगा बच्चों, तो इस क्लास में आपको हूं, ठीक है ना, और इसी दो बजे मैं आपको क्या पढ़ाऊंगा, इसी दो बजे अलग-अलग समय पर मैराथन के माध्यम से क्या आपको बिहार स्पेशल पढ़ाऊंगा, और इसी में आपको जीके जीएस, क्या जीके जीएस, और उसके अलावा, ठीक है ना, बिहार स्पेशल हो गया, एसएसटी हो गया, जीके जीएस हो गया, ठीक है। अच्छा, इसके अंतर्गत आपको क्या पढ़ाऊंगा, आपको मैं ऐसा पढ़ाऊंगा क्या, इसके अंतर्गत जैसे आज है भूगोल आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है ना, इसके अंतर्गत आपको इतिहास पढ़ाया जाएगा, इसके अंतर्गत आपको क्या पढ़ाया जाएगा, तो जो है नागरिक शास्त्र पढ़ाया जाएगा, ठीक है, नागरिक शास्त्र पढ़ाया जाएगा। हाँ, अच्छा, एक टॉपिक यहाँ पर और कवर कर लो, यहाँ पर आपको पर्यावरण, क्या बच्चों, पर्यावरण, तो टू पीएम स्पेशल क्लास जो बीपीएससी होती है टू पीएम, और बच्चों याद रखना यह रोज होती है, ठीक है ना, यह कब होती है, तो यह प्रतिदिन होती है। और आने वाले समय में आपके लिए मैं एक पर्यावरण का, एक पर्यावरण का मैराथन बहुत ही शीघ्र लेने वाला हूं। पर्यावरण का एक जो है याद रखना, पर्यावरण का एक मैराथन मैं बहुत स्पेशल लेने वाला हूं बहुत ही जल्द, जिसमें मैं आपको क्या पढ़ाऊंगा, इसमें पूरा का पूरा आपको मैं थ्योरी करवाऊंगा। क्या पढ़ाऊंगा बच्चों, थ्योरी करवाऊंगा, ठीक है। तो जरूर बताइएगा यह क्लास आप लोगों के लिए कैसी लगी। मेरे से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत आभार, और रक्षाबंधन की आप सभी को अग्रिम शुभकामनाएं, ठीक है। और जिन लोगों ने सेशन को लाइक नहीं किया, सबसे पहले लाइक कर दीजिए, अन्य दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए, ठीक है ना। और जरूर बताइएगा कि जितना प्रश्न मैंने कराया, लगभग 18 प्रश्न 19 प्रश्न कराया, इसमें से आपके कितने सही हुए, राइट। मिलते हैं हम लोग अपने अगले सेशन में दो PM special class BPSC. Thank you everyone, thank you.